हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel himanshu shrotriya the reasoning guru में। आज आपके लिए लेके आया हूँ जो चैप्टर तीसरा चैप्टर है आर के झा बुक का अरिहंत का अंग्रेजी वर्णमाला परीक्षण, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं ENGLISH ALPHABET TEST। इसके बारे में जानेंगे। जब कभी मैं चैप्टर शुरू करता हूँ सबसे पहले बच्चों से पूछता हूँ कि बच्चों बताओ क्या आपको एबीसीडी आती है? और मैं जब भी पूछता हूँ बच्चे हंसते हैं, वह सर कैसी बातें कर रहे हो, एबीसीडी तो हमें आती है, है ना। लेकिन जैसे मैं मुझसे पूछता हूँ कि बताओ आर कितने पर आएगा, नहीं पता। कुछ बच्चों को पता होता है, कुछ को नहीं पता होता। तो हमें समझना है बच्चों कि आर आता है 18 पर। अब ये चीज़ें याद करने के लिए कुछ ट्रिक्स आपको याद होती हैं, कुछ आप डायरेक्टली करते हो, तो हमें ट्रिक्स का यूज़ नहीं करना है। बट फिर भी मैं आपको बताऊंगा कि कुछ बच्चे याद नहीं कर पाएंगे बताने के बावजूद। तो जो बच्चे याद नहीं कर पाएंगे उनको ट्रिक्स बता देता हूं, उसके बाद मैं आपको डायरेक्टली याद कराने की कोशिश करूंगा ताकि आप बिना ट्रिक के कर सको। दो ट्रिक्स हम यूज़ करते हैं। सबसे पहले ट्रिक जो हम यूज़ करते हैं, जो आप सभी बच्चों ने पढ़ी होगी, जिसको हम कहते हैं इजोटी। इजोटी आप सभी ने पढ़ी। इजोटी क्या है? 5, 10, 15, 20, 25। कोई भी ALPHABET निकालना है, फॉर एग्जाम्पल मैंने आर पूछा था तो ओ 15 पर है तो पी 16 पर हो जाएगा, क्यू 17 पर हो जाएगा, आर 18 पर हो जाएगा। मेरा आंसर आ गया 18। इससे हम कोई भी ALPHABET निकाल सकते हैं। ऐसे ही ये सब बच्चों को पता होती है, सबने सुनी है जो भी तैयारी कर चुका है पहले कंपटीशन की। एक ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं कि अगर ये समझ में ना आए तो सेकंड ट्रिक है आपकी सिफिलोरक्स। ये शायद आपने ना पढ़ी हो, नहीं पढ़ी होगी तो इसलिए मैं बता रहा हूं। ये क्या है? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24। जैसे वो 5 5 के गैप पर है, ये 3 3 के गैप पर है। इसका फायदा यह है कि या तो ALPHABET जो पूछा जाएगा वो एक आगे वाला होगा या पीछे वाला। मैंने डी पूछा तो सी के बाद आता है, ई पूछा तो एफ से पहले आता है, जी पूछूंगा एफ के बाद, एच पूछूंगा आई से पहले, जे पूछूंगा आई के बाद, के पूछूंगा एल से पहले। तो या तो एक आगे वाला या एक पीछे वाला। तो अगर आपको ट्रिक ही याद करनी है तो इससे अच्छा तो आप ये याद कर लो, है ना, बेहतर रहेगा आपके लिए। तो ये तो हो गई दो ट्रिक। लेकिन मेरा मानना यह है कि आपका फायदा तब है कि जब ना तो आप इस ट्रिक का यूज करो और ना ही आप इस ट्रिक का यूज करो। मतलब हमें ये दोनों ट्रिक का यूज नहीं करना, हमें बिना ट्रिक के सॉल्व करना है। अब बिना ट्रिक के हम कैसे सॉल्व करेंगे, ट्रिकी पार्ट हमारे पास ये है, तो वो मैं आपको सिखाऊंगा। तो या तो आप इन दोनों ट्रिक का यूज करके कर सकते हो, ठीक। दूसरी चीज मैं अब कोशिश करूंगा, क्योंकि 6 चैप्टर है बेटा जो ALPHABET पे बेस्ड है, मतलब जो एबीसीडी है अगर आपको वो याद नहीं होगी तो 6-7 चैप्टर आप नहीं कर पाओगे। Analogy, classification, series, coding decoding, ये वर्णमाला परीक्षण, वर्ड फॉर्मेशन, पेयर फॉर्मेशन, काफी सारे चैप्टर हैं जो ENGLISH ALPHABET पे बेस्ड है।
वो आप तभी कर पाओगे जब आपको एबीसीडी याद होगी और साथ ही साथ अपोजिट याद होंगे। तो ये तो मैंने बता दिया है, बट इसके अलावा भी मैं आपको डायरेक्टली याद कराता हूं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना पड़े। तो अब वो क्वेश्चन कैसे करने हैं वो समझेंगे और फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो देखते हैं वो कैसे करना है। भाई अब समझते हैं कि हमें बिना ट्रिक के कैसे याद करना है। तो सबसे पहली बात ए बी सी डी, यानी कि ए बी सी डी, ये आपको याद होता है, है ना। और सेम चीज जेड और वाई, ये भी आपको नंबर याद होते हैं। दिक्कत पड़ती है इनके बीच वाले नंबरों में। तो आपको पता है ए वन पर आता है, बी टू पर आता है, सी थ्री पर आता है, डी फोर पर आता है। सेम चीज 26 ALPHABET है तो जेड 26 पर और वाई 25 पर। लेकिन इनके बीच में जो ALPHABET आते हैं वो आपको याद नहीं होते, उनको मैं याद कराऊंगा। बस आपको वीडियो देखते रहना है और वीडियो देखते रहोगे तो हमेशा के लिए आपको याद हो जाएंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, इसके बिना काम नहीं चलने वाला। तो सबसे पहली बात ई की बात करते हैं बेटा कि ई कितने नंबर पर आएगा। तो आप ई को गौर से देखो और आप ये सोचो कि अगर ये ई है, अगर मैं इसमें से ये हटा दूं, ये लाइन हटा दूं और इसे मिला दूं तो ये क्या बन गया, 5। यानी कि ई कितने पर आता है, बोले सर ई आता है 5 पर। तो आपको क्या करना है, बस आपको ALPHABET को देखना है, सोचना है इससे कौन सा नंबर बन सकता है, आंसर अपने आप आएगा। जैसे एफ है, आपसे पूछे कोई एफ कितने पे आएगा, तो अभी तो गिनती चल रही है, एक साथ बता दोगे, लेकिन वैसे हमेशा के लिए याद रखना। बोले सर एफ को उल्टा कर दो और मिला दो, क्या बन गया, 6। यानी कि एफ कितने पर आता है, बोले 6 पर आता है। ठीक, बात करते हैं जी की। बोले जी कितने पर आएगा, तो जी की बात करें तो कुछ नहीं करना। बोले जी में ऑलरेडी आपको क्या दिख रहा है, बोले जी में 7 बना बनाया दिख रहा है, यानी कि जी कितने पर आता है, 7 पर आता है। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन एच की बात करते हैं। ठीक, तो मैं नंबर पहले सारे लिख लेता हूं, H I J K L M, इनकी बात करते हैं। तो अगर आप बात करेंगे एच की तो आप कुछ मत करो, बोले सर एच की अगर बात करें तो एच को ऊपर से मिलाओ नीचे से मिलाओ, क्या बन गया 8, यानी कि एच कितने पर आता है, 8 पर आता है, 8 पर आता है। आई की बात करें तो आई को और कैसे लिखते हो, बोले ऐसे लिखते हैं, और ये क्या है 9, यानी कि आई कितने पर आता है, बोले सर 9 पर आता है। जे की बात करते हैं तो जे को आप कैसे याद रखोगे, बोले जियो, हम कौन सा सिम चलाते हैं, जियो का सिम चलाते हैं, तो जे को आप याद रखोगे, जे कितने पर आता है, 10 पर आता है। के की बात करते हैं बेटा, तो जो बच्चे आईपीएल देखते थे उन्हें पता होगा केएल राहुल की एक टीम थी किंग्स 11 पंजाब, किंग्स 11 पंजाब, तो आप के कितने पे आ जाएगा, 11 पर। लेकिन कुछ बच्चे आईपीएल नहीं देखते होंगे तो वो कैसे करेंगे, याद तो उन्हें भी करना है। तो बेटा सपोज करो कि कोई हरियाणा का ताऊ है, है ना, तो वो अगर कोई बुलाएगा तो वो कैसे पूछेगा आपका नाम, अगर उसे पूछना है वो पूछेगा ए छोरे के नाम है तेरा, ए छोरी के नाम है तेरा, ऐसे बोलते हैं के, तो के करके बोलते हैं क्या को। तो अगर कोई इंसान आपसे पूछेगा वहां का ताऊ या चाचा, वो कैसे पूछेगा, वो पूछेगा हाँ भाई 11 पर के होवे है, 11 पर के होवे है, तो वो पूछ नहीं रहा, वो आपको बता रहा है, क्या बता रहा है, 11 पर के होवे है, 11 पर के होवे है, ऐसे कर सकते हो। अगर सपोज करो कि ये भी याद ना रहे तो आप बस ये सोचो 11 से क्या बन सकता है, ये 11 है, सपोज करो ये स्प्रिंग है, अगर इसको मैं बीच में से पकड़ के खींचूंगा तो ये कुछ इस प्रकार का बन जाएगा, बीच में पकड़ खींचा, अब इससे हटा दो, क्या बन गया के, यानी 11 पर क्या होता है के, तो 11 पर क्या होता है के। एल की बात करते हैं तो देखो एल दो लाइनों से मिलकर बना है, एक दो, तो आपने लिखा दो, अब दो तो हो नहीं सकता, मतलब 12 इतनी आगे आ रहा है। एम की बात करते हैं तो बेटा एम को रोटेट कर दो, जब रोटेट कर दो क्या दिखेगा तीन, अब तीन तो हो नहीं सकता, इतनी आगे आ रहा है, तो क्या हो जाएगा तेरह। समझ में आ गई बात? आगे बात करते हैं, रख लेता हूं पहले मैं एन। एन की बात करें, एन कितने पर आएगा, तो बोले कुछ नहीं सर, एन को आप एन के ऊपर और नीचे लाइन खींच दो, क्लास फोर बन गया, फोर तो हो नहीं सकता, मतलब फोर्टीन, सिंपल। ओ की बात करते हैं तो देखो ओ की अगर बात करें तो पंजाबी में बड़े भाई को बोलते हैं प्रा, है ना, तो अगर मुझे आवाज देनी तो क्या बोलूंगा, ओ प्रा, ओ प्रा की हाल चाल, तो पंजाबी में बड़े भाई को बोलते हैं प्रा, तो ओ प्रा से ओ पंद्रह आपको याद रहेगा, ठीक। सिर्फ याद रखने की ट्रिक है बेटा, ज्यादा माइंड मत लगाओ, ये ट्रिक ऐसी याद रहती है, ऐसी चीज बच जाएगी दिमाग में आपके। पी की बात करें तो पी को उल्टा कर दो बस, क्या दिख रहा है छह, अब छह तो हो नहीं सकता, छह पर तो एफ होता है, यानी कि सोलह, सिंपल। क्यू की बात करते हैं तो क्यू की अगर बात करोगे तो आप देखो या तो पूरी एबीसीडी में कुछ जो बाहर निकलता है ALPHABET में से, वो तो या तो जी में से निकलता है, और जी के अलावा किसी में से निकलता है तो क्यू में से निकलता है। तो जी अगर सात पे है तो क्यू हो जाएगा सत्रह पर, सेवनटीन पर। या फिर ये करो कि अभी बीच में कोरोना चला था तो क्वारंटाइन करते थे, तो आपका जो दुश्मन हो, जो मतलब दोस्त हो लेकिन उसे चिढ़ते हो, उसका नाम याद रख लो और सोचो उसे हो गया कोरोना और उसको क्वारंटाइन कर दिया गया, और क्वारंटाइन कितने दिन के लिए कर दिया गया, सत्रह दिन के लिए, ऐसे याद रख लो। क्यों क्वारंटाइन कर दिया सत्रह दिन के लिए, सत्रह मतलब खतरा, सत्रह मतलब खतरा, तो कोरोना का खतरा था इसलिए उसको क्वारंटाइन कर दिया गया, और कितने दिन के लिए कर दिया गया, सत्रह दिन के लिए, सेवनटीन डेज के लिए। आप ऐसे याद रख सकते हो, या फिर जी और क्यू वाला कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया, वो कर ही लोगे। क्यू के बाद आता है आर. आर की बात करें कैसे याद रखोगे, बोले सर आर को ऊपर से तो मिला हुआ है ही, नीचे से भी मिला दो तो लगभग एट जैसी फिगर बनेगी। एट तो नहीं है लेकिन लगभग एट जैसी है, उससे अंदाजा लग जाएगा कि अगर आर एट नहीं है तो आर हो जाएगा एटीन पर, इतनी आगे आ रहा है। एस की बात करते हैं बेटा, एस की अगर बात करें तो देखो एस को अगर मैं सिर्फ ऊपर ऊपर से मिला दूं तो लगभग ये जो फिगर बन रही है नाइन जैसी बन रही है, लेकिन नाइन तो हो नहीं सकता क्योंकि नाइन पे तो आई होता है, यानी कि क्या हो जाएगा नाइनटीन। बात करते हैं हम लोग टी की बेटा, तो टी का कुछ जरूरत है ही नहीं आपको ज्यादा टेंशन लेनी, क्यों, टी ट्वेंटी मैच आप देखते ही हैं, तो टी कितने पर हो गया ट्वेंटी पर, यानी कि बीस पर। बात करते हैं बेटा यू की, तो यू की मतलब यू मतलब तुम, और तुम किस उम्र में शादी करने के काबिल बन जाओगे, तो बेटा अब लड़की हो या लड़का सबकी उम्र इक्कीस कर दी है, अफसोस। <laughs> तो अब चाहे तो लड़की हो चाहे लड़का, कम से कम कितने साल की एज चाहिए, इक्कीस साल की एज चाहिए शादी करने के लिए। तो आप कितने उम्र में शादी करने के काबिल हो जाओगे, बोले इक्कीस साल में, ऐसे कर सकते हो। या फिर यू मतलब यूथ, और यूथ की एज क्या है ट्वेंटी वन, ऐसे कर सकते हो। ये भी याद ना रहे तो मुरादाबाद में अगर आप रह रहे हो तो आपने बाइकों पे नंबर देखा होगा यूपी इक्कीस, यूपी 21, तो यू इक्कीस, यूपी इक्कीस से यू इक्कीस आपको याद रहेगा। डन हो गई बात। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बेटा। यू के बाद वी। अगर वी की बात करें तो मैं आपसे पूछता हूं विक्ट्री का सिंबल कैसे दिखाते हैं? बोले ऐसे दिखाते हैं, चीज है ना, ऐसे करता है चीज। तो विक्ट्री का सिंबल दोनों उंगली से दिखाते हैं, तो ये भी दो, ये भी दो, लिख दो। बोले दो और दो, तो वी कितने पर हो गया? 22 पर। ठीक है। डब्लू, डब्लू की बात करते हैं बेटा, डब्लू को रोटेट कर दो। रोटेट करोगे डब्लू को क्या दिखेगा? बोले तीन दिखेगा। ऐसे घुमा दो, ऐसे घुमा दो, इस साइड को घुमा दिया, क्या दिखा? तीन। अब आपको पता है तीन तो हो नहीं सकता, क्यों नहीं हो सकता? तीन पर तो सी है, तेरह पर आपका एम आ गया, तो क्या हो जाएगा? तेईस, क्योंकि ये बाद में आ रहा है, छब्बीस के आसपास है, इतना तो आपको पता ही है। एक्स की बात करते हैं बेटा, तो एक्स पे कुछ मत करो, एक्स के इस बिंदु पे ध्यान दो, बीच वाले पे, एक दो तीन चार, कितनी लाइनें मिल रही हैं? चार लाइनें मिल रही हैं। आपको पता है चार तो हो नहीं सकता, मतलब चौबीस। ये हो गई आपको एबीसीडी याद। कोशिश भर मैंने कोशिश करी है कि आपको याद हो जाए, और इससे आसान तरीका मुझे नहीं लगता कि कोई है। तो अगर आप एक बार इसे पढ़ लोगे, जो मैंने बताया, जिनके पास कॉपी किताब लेके जो बच्चे बैठे हैं, लाइव क्लास चल रही है, आपके पास कॉपी किताब होगी, आप क्या करो, आप इसको अभी लिखो कॉपी में, अभी हाथों हाथ लिखो, और जिस अल्फाबेट की ट्रिक आपके दिमाग में नहीं आ रही है आप भूल जाओ, अब इसमें से देख के मत लिखना है नीचे जो लिखे हुए, अपने दिमाग से लिखो, और, और जिसकी ट्रिक भूल जाओ वो मुझे कमेंट करो, मैं हाथों हाथ बता दूंगा कि इसकी ट्रिक ये है, तो आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। क्लियर? अब ये तो आपको याद हो गया, I hope so. इसकी प्रैक्टिस भी कराऊंगा, अभी आपको एक होमवर्क दूंगा, आज तक मैंने कभी होमवर्क नहीं दिया है लाइव क्लास में, आज होमवर्क दूंगा, वो जरूर कर लेना। वो कर लोगे तो छह सात चैप्टर हैं जो आपके कंफर्म हो जाएंगे, और पेपर में चार नंबर कम से कम पक्के हो जाएंगे। किसी भी पेपर की तैयारी करो, चार नंबर इन्हीं चैप्टर से आते हैं, अल्फाबेट से, एबीसीडी से आने ही आने हैं क्वेश्चन, तो चार नंबर पक्के हो जाएंगे पच्चीस में से। बीस नंबर का पेपर है तो चार नंबर नहीं, सोलह, सोलह बचेंगे, चार नंबर पक्के हो जाएंगे reasoning के। तो इसलिए एबीसीडी जरूर याद कर लेना बेटा, होमवर्क दूंगा वो जरूर कर लेना। फिलहाल वो क्या है वो बाद में बात करेंगे। तो एबीसीडी तो आपको याद हो गई, अल्फाबेट्स तो आपको याद हो गए, डन। अब इसके बाद आपको एक चीज और याद करनी है जो है अपोजिट। अब अपोजिट होता क्या है, याद करने से पहले तो ये पता होना चाहिए ना कि अपोजिट होता क्या है। तो अपोजिट क्या होता है हम लोग ये समझते हैं पहले। अपोजिट का मतलब बेटा ये है कि सबसे पहले अल्फाबेट क्या होता है ए, और सबसे आखिरी जेड, तो ए का अपोजिट जेड। सबसे दूसरा क्या होता है बी, और बी का अपोजिट वाई। इधर से तीसरा सी, इधर से तीसरा एक्स, तो सी का अपोजिट एक्स। इधर से चौथा डी, इधर से चौथा डब्ल्यू, डी का अपोजिट डब्ल्यू। ये सारे क्या है, अपोजिट है एक दूसरे के। इन्हें याद करना है। प्रॉब्लम ये है कि याद कैसे करें। कुछ बच्चे कहते हैं सर याद करेंगे नहीं, सत्ताईस में से माइनस कर देंगे, और जैसे ही मैं उनसे पूछूंगा सत्ताईस में से माइनस क्यों करेंगे, डब्बा गोल, नहीं पता। तो बेटा हमें समझना है कि क्यों करते हैं वो भी बताऊंगा, लेकिन पहले हम याद, अगर सत्ताईस में माइनस करके क्वेश्चन करूंगा मुझे टाइम बहुत लग जाएगा, आंसर तो आ जाएगा, लेकिन मैं इतना टाइम बर्बाद कर दूंगा उसमें कि मैं क्वेश्चन जितनी देर में एक करूंगा, दूसरा बंदा जिसको याद है वो चार पांच करके निकल जाएगा। तो हमें याद करना पड़ेगा, हमें निकालना नहीं है माइनस करके, ठीक है? क्योंकि पेपर में माइनस करके ये नहीं पूछेगा कि भाई इसका अपोजिट क्या है, पेपर में तो क्वेश्चन देगा, उसके लिए आपको याद होना चाहिए। तो अब वो कैसे करेंगे याद, तो सिंपल सी बात है, वो कैसे याद करेंगे थोड़ा सा वो समझ लेते हैं। तो उसके लिए मैंने क्या बताया कि आपको जो याद करना पड़ेगा वो करना पड़ेगा अपोजिट यानी कि विपरीत। अब अपोजिट याद करने के लिए, विपरीत याद करने के लिए आपको एक छोटी सी लाइन लिखवाऊंगा जो आपको याद रखनी है, ठीक है। अपोजिट याद रखने के लिए आपको एक छोटी सी लाइन में लिखवाऊंगा जो आपको याद रखनी है विपरीत की। जब आपको वो लाइन याद हो जाएगी तो आपका काम अपने आप हो जाएगा। कैसे, देखिए, अपोजिट के लिए आपको एक छोटी सी लाइन याद रखनी है, उफ बाय लव शर्ट जी, उफ बाय लव शर्ट जी। अब ये लाइन क्या है, इसका यूज क्या है, वो समझते हैं। कुछ नहीं करना, आपको पता है दो ही अल्फाबेट आपस में अपोजिट होते हैं, तो दो दो के पेयर बना लो, U F B Y L O V E S H I R T G. इसका फायदा क्या है, अब देखो ये लिखे हुए थे मैंने ए बी सी डी, तो आप देखो इसको देखो यू एफ, लाइन याद कैसे करोगे, पहले लाइन याद कराया था, कोई बच्चा लाइन भूलो मत। तो लाइन याद करने का सिंपल तरीका यह है कि आप तारीफ करो। तो अगर आप तारीफ करोगे तो कैसे बोलोगे, उफ सर क्या बोर्ड लगाया है, क्या लाइटिंग है सर, अलग अलग पेन, अलग अलग मार्कर, मजा ही आ गया वीडियो में। ऐसे बोलोगे कि सर ब्लू रेड ग्रीन हर तरीके के मार्कर, सर आज मजा आ रहा है वीडियो पढ़ने में, मतलब आज बिल्कुल सर ब्लर नहीं है, कुछ नहीं है, आवाज बिल्कुल क्लियर आ रही है, आज लाइटिंग भी बढ़िया है सर, मुझे क्लियर चमक रहा है, अब मजा आ रहा है, है ना। तो उफ क्या लग रहा है सर बोर्ड, उफ बोलोगे तो उफ याद हो गया। अब लव, मैं चाहता हूं कि आप लोग याद ना रखो, जितना दूर रहोगे उतना फायदे में रहोगे, सक्सेस के पास रहोगे, करियर जल्दी मिल जाएगा। तो लव को याद मत रखो, लेकिन बॉलीवुड ने बिगाड़ दिया। आजकल सेकंड क्लास का बच्चा घूमता फिरता है मेरी गर्लफ्रेंड है, सेकंड थर्ड क्लास के बच्चे आजकल है मेरी गर्लफ्रेंड है ये, आई लव यू, ये मतलब लव यू का मतलब ही नहीं पता जिन्हें, वो लव बोलते फिर रहे हैं। स्पेलिंग नहीं आती होगी लव की चोट सेकंड क्लास के बच्चे को, लेकिन बोलते फिर रहे हैं। तो लव आपके दिमाग में बस गया बॉलीवुड की वजह से, मोबाइल की वजह से, तो ये आपको याद ही है, याद कराने की जरूरत नहीं है। शर्ट की बात करें, शर्ट हम पहनते हैं, आगे क्या लगा दी, थोड़ी सी इज्जत दे दी, जी लगा दिया, शर्ट जी, लाइन याद हो गई, उफ बाय लव शर्ट जी, लाइन तो आपको याद हो गई। इसका यूज क्या है, तो इसका यूज क्या है जरा बोर्ड पर देखिए, यूज आपको अभी समझ में आ जाएगा कि सबसे पहले उफ, तो यू और एफ, देखो ये रहा अपोजिट है, अपोजिट। उसके बाद बी और वाई, तो देखो ये रहा अपोजिट, बी वाई है, उफ बाय लव, तो लव में एल ओ होता है, ये देखो एल ओ, फिर वी ई, तो देखो ये रहा वी ई है, एस एच, देखो बच्चों ये रहा एस एच, आई आर बोले ये रहा अपोजिट, टी जी बोले ये रहा अपोजिट। इतने सारे अपोजिट आपको याद हो गए एक ही लाइन से। अब कुछ बच गए, जो बच गए बेटा वो कैसे याद रखें, तो उसको याद करने का सिंपल सा तरीका, बचपन में मैडम होमवर्क देती थी। क्या होमवर्क देती थी मैडम? मैडम होमवर्क देती थी कि ए टू जेड तक लिख के लेके आना, ए टू जेड तक लिख के लेके आना घर से होमवर्क में, तो ए टू जेड से ए जेड याद रहेगा। आगे सी एक्स, तो बेटा हम लोग कौन सा सोया खाते हैं, बोले हम लोग क्रैक्स का सोया खाते हैं। किसका सोया खाते हैं? क्रैक्स का, याद रहेगा। अब आते हैं डी डब्ल्यू पे, तो आपको पता है, क्या पता है आपको कि सर्दी में कुछ बच्चे नहाते नहीं हैं, और जब आप नहाओगे नहीं, एक दिन तो चलो चल जाएगा, डेढ़ दिन, एक दो दिन तो चल जाता है, लेकिन दो दिन से ज्यादा अगर आपने नहाना बंद कर दिया तो कितनी ही सर्दी क्यों ना बदबू आने लगेगी बेटा। तो नहाना बहुत जरूरी है, ठंड कितनी लगे लेकिन नहाना पड़ना चाहिए, नहाना जरूर चाहिए, है ना। तो अब डी डब्ल्यू यानी कि ड्यू, जब आपको बदबू आएगी तो उसको मिटाना होगा, मिटाने के लिए आप क्या लगाओगे? ड्यू लगाओगे। अब सपोज दैट कि अगर आपको ड्यू याद ना रहे तो हम सबके घर में कौन आता है? बोले हम सबके घर में आता है दूध वाला। तो डी से दूध और डब्ल्यू से वाला, तो दूध वाला से आपको डी डब्ल्यू याद रहेगा। अब आते हैं बेटा जे क्यू पे। तो जे क्यू कैसे याद रखें? तो आपको पता है कि एक गाना आया था जुम्मे की रात है, गाना आया था, और एक आया था तू दिला दे मैंने गोल्डन झुमके आया था। तो उन दोनों ही गानों में हीरोइन कौन सी है? उन दोनों ही गानों में हीरोइन है जैकलीन, जैकलीन फर्नांडिस। तो जैकलीन से जे क्यू आपको याद रहेगा। अगर याद ना रहे जैकलीन से तो आप याद रख सकते हो जंगल क्वीन से, और जंगल क्वीन भी याद ना रहे तो आप याद रख सकते हो जेब कतरा से। जेब कतरा से आपको जे क्यू याद रहेगा। अब इससे ज्यादा की आपको जरूरत नहीं है। आगे बात करते हैं केपी की। तो आपको पता है कि एक मूवी आई थी जिसमें आमिर खान रेडियो लेके नंगा खड़ा था, कान बड़े बड़े थे। कौन सी मूवी थी? तो वो मूवी थी पीके। कौन सी मूवी थी? पीके। तो पीके मूवी से आप ये याद रख लोगे। अगर मूवी याद ना रहे तो बहुत सारे हैं, जैसे कि एक बच्चे ने मुझे बताया था कि सर जो लोग गुटखा खाते हैं तो कमला पसंद गुटखे का नाम है, तो कमला पसंद से भी आप याद रख सकते हो, है ना। या फिर काला पानी, काला पत्थर, कुर्ता पजामा, बहुत सारी चीजें, लेकिन आप पीके याद रखो, मूवी जल्दी याद हो जाती है, इसलिए मैंने पीके बताया। बाकी जैसा आपको अच्छा लगे। नेक्स्ट एमएन बच गया बेटा। तो हमारे प्रधानमंत्री कौन है? हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी, लेकिन आपको नरेंद्र मोदी से काम चल जाएगा। नरेंद्र मोदी एनएम अपोजिट हो गया, हो गए प्रधानमंत्री, सारे अपोजिट आपको याद हो गए। अब आपका मन करे कि नहीं सर याद तो मुझे हो गए, लेकिन मैं चाहता हूं कि जो आपने ये लाइन अगर मैं भूल जाऊं, अगर मैं सिंगल सिंगल याद रखूं, मुझे ये लाइन याद नहीं करनी सर, सिंगल सिंगल याद रखना है, तो वो कैसे करूं सर वो बताओ। तो बेटा वो भी बता देता हूं, अगर आपको सिंगल सिंगल करना है वो भी बता देता हूं कैसे। कि ये तो हो ही चुका था, बी वाई को आप वाई से याद रख सकते हो, ठीक है, सी एक्स हो गया, डी डब्ल्यू हो गया, ई वी को आप याद रख सकते हो इवनिंग से, ऐसे लिखते हैं इवनिंग, तो ई वी से ई वी याद रहेगा। उफ तो मैंने बताया सिंपल ही है। जी टी, जी टी आप याद रख लो, G T road, G T road कितने बनवाई थी? शेरशाह सूरी ने, ग्रांड ट्रंक रोड, तो जीटी रोड से जीटी याद रहेगा। एच एस, ये तो मेरा फेवरेट है, मैं बताता ही बताता हूँ। एच एस क्या है? एच एस है हिमांशु और श्रोत्रिय। ये कौन है? बोले ये मैं है, ये हमारे reasoning गुरु हैं, हमारे सर हैं, तो himanshu shrotriya मेरा नाम है, एच एस himanshu shrotriya से याद रख लो। श्रोत्रिय अगर आप ना बोल पाओ तो आपको चांस देता हूं, कोई बात नहीं, चलो सर बोल लो, ठीक है, कोई बात नहीं। तो himanshu sir, एच एस से himanshu sir आपको याद रहेगा। I R से क्या होगा? बोले I R से हो जाएगा इंडियन रेलवे, इंडियन रेलवे, तो I R से हो गया आपका इंडियन रेलवे। एल ओ तो आपको पता है कपिल शर्मा शो आप देखते होगे, एल ओ को आप याद रख लो, एल ओ एल लोल, बाबा जी का ठुल्लू कपिल शर्मा शो में देखते थे ना, तो लोल एल ओ एल लोल, तो कपिल शर्मा शो से आप ये एल ओ एल लोल याद रख सकते हो। तो ये सारे बेटा आपको अपोजिट याद हो गए। अब जैसा कि मैंने पहले बताया था, कुछ बच्चे कहते हैं फिर 27 में से माइनस करके निकाल सकते हैं, लेकिन क्यों उन्हें रीजन नहीं पता होता, तो रीजन बेटा मैं बता रहा हूँ, देखो जरा बोर्ड पर, ये आपस में अपोजिट है और 26 और 1 कितना होता है 27, 25 और 2 27, कोई सा भी ले लो, 8 और 19 27, 11 और 16 27, 12 और 15 27। क्योंकि जो अपोजिट होते हैं उनका योगफल 27 होता है, तो जब मुझे एक ALPHABET पता होता है, दूसरा ALPHABET निकालना होता है, तो मैं क्या करता हूं, मैं अपनी संख्या को जिसका भी अपोजिट पूछा जा रहा है उसे 27 में से माइनस कर देता हूं। क्यों कर रहा हूं माइनस? क्योंकि अपोजिट का सम 27 होता है। क्लियर? फॉर एग्जाम्पल एक बता देता हूं छोटा सा क्वेश्चन ताकि आप समझ जाओ। जैसे कि आपसे कोई पूछे एच का अपोजिट क्या होगा और आप himanshu sir का नाम भूल जाओ, भूलना मत यार, ठीक है, लेकिन अगर बाय चांस भूल जाओ तो आपको पता है एच आता है 8 पर, मैंने बताया 27 में से माइनस कर दो, 27 में से 8 माइनस कर दिया, कितना हो गया 19 हो गया, और 19 पर क्या होता है एस होता है, तो एच का अपोजिट क्या आ गया बेटा एस आ गया। Himanshu sir H S opposite है, आ गया सही आंसर। क्यों आया बेटा? क्योंकि अपोजिट का सम 27 होता है। तो आप माइनस करके भी निकाल सकते हो, बट डायरेक्टली अपोजिट नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो आपको याद करोगे तो बेटा ज्यादा अच्छा है, निकालने में टाइम जाएगा और क्वेश्चन में हमें बहुत सारा टाइम लग जाएगा। अब बात करते हैं कि ये जो मैंने आपको याद कराया है इसका होमवर्क, ये हमेशा के लिए याद कैसे हो, तो एक छोटा सा होमवर्क दूंगा जो प्लीज आपको करना ही करना है, उसको जरूर कर लेना, क्योंकि 6-7 चैप्टर हैं जो इस पे बेस्ड हैं, 4-5 नंबर हैं जो आपके पक्के हो जाएंगे। तो वो होमवर्क क्या है वो समझते हैं, मैं थोड़ा सा जगह कर देता हूं आप लोगों के लिए और फिर समझते हैं। तो ये आपने सबने नोट कर ही लिया होगा, है ना, स्क्रीनशॉट ले लेना बेटा, मैं साइड में हूं तो यहाँ का स्क्रीनशॉट आपको दिख ही जाएगा, है ना, ये भी सवाल है, तो आप स्क्रीनशॉट ले लेना तो आपको समझ में आ जाएगा और आप इसे नोट अच्छे से कर सकते हो। अब बात अगर हम करें क्वेश्चन की, तो बेटा इसके क्वेश्चन कैसे मिलेंगे, या एक छोटा सा होमवर्क और दे देता हूं, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन शुरू करेंगे चैप्टर के, ठीक है। ये जो मैं बता रहा हूं ये सिर्फ अंग्रेजी वर्णमाला परीक्षा इस चैप्टर के लिए नहीं है बेटा, ये कई चैप्टरों के लिए जो आपके बहुत काम आने वाला है, हर चैप्टर में इसका यूज होगा, ठीक है, सिर्फ इस चैप्टर में नहीं, हर चैप्टर में इसका यूज होगा। तो अब हम समझते हैं बेटा कि ये जो मैंने आपको बताया इसका होमवर्क क्या है, आपको करना क्या है। तो आपको पता है अगर आपसे कभी कोई पूछा जाए कि ऐसा कौन सा ALPHABET है, ऐसा कौन सा शब्द है जिसमें पांचों वॉवेल आते हैं, वॉवेल मतलब ए ई आई ओ यू, तो आपको पता होगा कौन सा वॉवेल है वो, कौन सा शब्द है, तो वो है एजुकेशन। क्या है वो? एजुकेशन। तो बेटा एजुकेशन एक ऐसा शब्द है जिसमें पांचों वॉवेल आते हैं, आप चेक कर लो, ई भी है, यू भी है, आई भी है, ओ भी है।
और ए भी है, तो ए ई आई ओ यू पांचों वॉवेल हैं। तो एजुकेशन में पांचों के पांचों वॉवेल आते हैं। इसका मतलब आप क्या समझे, तो ये तो वो ALPHABET हो गया, वो शब्द हो गया। ऐसे ही एक सेंटेंस है जिसमें ए से लेके जेड तक 26 के 26 ALPHABET आते हैं, वो आपको याद होना चाहिए। क्यों याद होना चाहिए मैं बताता हूं अभी, क्योंकि अगर आप डायरेक्टली नंबर और अपोजिट रखोगे तो आपको याद ही है 5 के बाद 6 ही आएगा, तो वो याद नहीं होगा। याद करने के लिए आपको क्या करना है, याद करने के लिए आपको ये करना है कि एक मैं लाइन लिख रहा हूं, एक होमवर्क जो मैं बता रहा हूं ना, मैं जो करके दिखा रहा हूं वो आपको घर पे करना है। कैसे, देखो मैं बताता हूं। वो लाइन जो है जिसमें 26 के 26 ALPHABET आते हैं, वो लाइन है the quick brown fox jumps over the lazy dog. The quick brown fox jumps over the lazy dog. ये आपका एक लाइन है। इस लाइन में क्या करना है, ये एक ऐसी लाइन है जिसमें ए से लेकर जेड तक 26 के 26 ALPHABET आते हैं। क्लियर? आप चाहो तो देख सकते हो, जैसे कि ए है, बी है, सी है, डी डॉग में आ जाएगा, यह आ गया डी, ई है, एफ ये आ गया, एफ के बाद जी आपका ये आ गया, जी के बाद एच आ गया, एच के बाद आई आ गया, आई के बाद जे आ गया, जे के बाद के आ गया, के कहाँ गया, के कहाँ गया, बोले के ये रहा, के के बाद एल आ गया, एल ये रहा, ठीक है, एल के बाद एम आ गया, एम के बाद एन आ गया, ओ आ गया, पी आ गया, क्यू आ गया, आर आ गया, आर के बाद एस आ गया, एस के बाद टी आ गया, फिर यू, फिर वी, वी के बाद डब्ल्यू, डब्ल्यू के बाद एक्स, एक्स के बाद वाई और वाई के बाद जेड, आ गए सारे के सारे। तो ए से लेके जेड तक 26 के 26 ALPHABET आते हैं। आपको इस लाइन में क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना, आपको इस लाइन में नंबर और अपोजिट दोनों लिखने हैं। कैसे, मैं लिख के दिखाता हूं, यही काम आपको करना है। आपको करना यह है कि नीचे लिखने हैं नंबर, जैसे कि 20, 8, 5, 17, 21, 9, 3, 11, 2, 18, 15, 23, 14, 6, 15, 24, 10, 21, 13, 16, 19, 15, 22, 5, 18, 20, 8, 5, 12, 1, 26, 25, 4, 15, 7। अब आपने नोटिस किया होगा कि मैंने एक मिनट भी सोचा नहीं, मैं इसे और ज़्यादा स्पीड में लिख सकता हूँ, बट मैंने स्लोली लिखा क्योंकि मैं आपको नंबर पहचान में आए, नंबर आपको दिखते रहे, इसलिए मैंने स्लो लिखा है, वरना मैं बहुत स्पीड में लिख सकता हूँ। अगर आप वीडियो नहीं बना रहा था, सामने होते ना, मैं स्पीड में ही लिखता ताकि आपको दिखाता कि आप कितनी स्पीड में हो, कितनी जल्दी कर सकते हो। फिलहाल मैंने आसान से कर दिया। सेम अब क्या करना है आपको, अब इसी लाइन में आपको एक काम और करना है कि ये तो हो गए नंबर, इस लाइन के ऊपर आपको लिखने हैं अपोजिट। कैसे, टी जी यानी कि GT road, H S Himanshu sir, EV evening, J Q Jacqueline, U F उफ, I R Indian railway, C X cracks और K P P K movie. B Y by boy से याद रखोगे, I R Indian railway, O L love में आ गया, बी डी दूध वाला हो गया, एन एम नरेंद्र मोदी हो गया, एफ यू उफ हो गया, ओ एल लो हो गया, सी एक्स क्रैक्स हो गया, जे क्यू जैकलीन हो गया, यू एफ उफ हो गया, एम नरेंद्र मोदी हो गया, पी के हो गया, एस एच himanshu sir हो गया। ओ से एल होता है, वी से ई इवनिंग होता है, ई वी इवनिंग होता है, आर आई इंडियन रेलवे होता है, टी जी जी टी रोड हो गया, एच एस himanshu sir हो गया, ई वी इवनिंग हो गया। L O L O L लोल से याद रखेंगे, ए जेड लेजी में आ गया, ए जेड लेजी में आ गया, बी वाई हो गया बॉय, डी डब्ल्यू दूध वाला, ओ एल लोल और जी टी जी टी रोड। ये हो गए आपके अपोजिट। आपने नोटिस किया तो मैं कहीं भी रुका नहीं, मैंने कहीं भी सोचा नहीं। तो अगर आपको छोटी छोटी चीजें बताई हैं वो याद रहेंगी तो आपका सेकंड नहीं लगेगा आपको, और आप किसी भी अल्फाबेट पे क्वेश्चन रख दोगे। तो ये आपके समझ में I think so आ गया होगा बेटा। अब करना क्या है, इस पूरी लाइन को जो मैंने किया है वही आपको करना है, लेकिन कितने बार, कम से कम, कम से कम फाइव टाइम्स, कम से कम पांच बार आपको ये लिखना है, नीचे नंबर ऊपर अपोजिट। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर मैं कर चुका हूं, कुछ बच्चे मुझसे पढ़े हुए हैं तो वो ये कहेंगे सर मैं कर चुका हूं। तो बेटा आपको क्या करना है आप भी समझो, ऐसा नहीं है कि आपको होमवर्क नहीं मिलेगा, आपको ऐसे नहीं लिखना, लाइन तो यही रहेगी लेकिन आप इधर से ना लिख के आप इधर से लिखोगे, राइट टू लेफ्ट, अपोजिट भी है नंबर भी, ताकि जो कमी अब थोड़ी बहुत रह गई है वो दूर हो जाए, फिर स्पीड आपकी अपने आप बन जाएगी। अब बेटा कुछ बच्चे चीटिंग करके नहीं लिखना है, सोच के लिखना है, जो जो ट्रिक मैंने बताई है। जब आप सोच के लिखोगे पहली बार थोड़ा टाइम लगेगा, दूसरी बार थोड़ी स्पीड बनेगी, तीसरी बार और स्पीड, और जब तक आप पांचवें टाइम पे जाओगे आपकी स्पीड धर्राटेदार हो जाएगी, है ना, ओम फिर धर्राटे काट रही है, तो खूब स्पीड आ जाएगी धर्राटे वाली, और आपका जो स्पीड जब आ जाएगी तो क्वेश्चन अपने आप आ जाएंगे। क्योंकि reasoning में ना बेटा नॉलेज से ज़्यादा स्पीड का काम है, क्योंकि क्वेश्चन तो पच्चीस में से पच्चीस कर सकते हो, बट अगर वो आपने आधे घंटे में कर दिया या एक घंटे में कर दिया उसकी कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि एक घंटे का तो पेपर होता है एसएससी का। बात समझ रहे हो आप लोग? तो आपको स्पीड भी चाहिए, और स्पीड आप reasoning में ही निकाल सकते हो, क्योंकि जीएस पढ़ने में तो टाइम जाएगा वो जाएगा, मैथ में टाइम लगना ही लगना है कुछ क्वेश्चंस में, तो इसलिए reasoning में इतना टाइम कवर कर लोगे वो आगे आप हेल्प मिल जाएगी। अब आते हैं बेटा क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या है, तो ये पांच टाइम होमवर्क हो गया, ये आपका होमवर्क हो गया। अब चैप्टर जो है अंग्रेजी वर्णमाला परीक्षण, उसमें हम क्या करेंगे, उसमें आपको पांच सीरीज में बता देता हूं कि आप पांच तरीके की सीरीज होती है हमारे पास, वो कौन कौन सी होती है। पहली सीरीज होती है बेटा ए से जेड, मतलब जैसे हम एबीसीडी लिखते हैं। दूसरी सीरीज होती है जो हमें पढ़नी है, पांच सीरीज पढ़नी है। दूसरी सीरीज क्या होती है, दूसरी सीरीज होती है कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए, आपको लाइन लिखी मिलेगी, आपको इसका मतलब समझना है। विपरीत का मतलब होता है उल्टा कर दिया, मतलब जेड से ए कर दिया, डन। तीसरी सीरीज क्या होती है, तीसरी सीरीज होती है <coughs> सॉरी <coughs> कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो आपको पता होना चाहिए कि प्रथम अर्धांश क्या होता है। बेटा इसको तोड़ लो, इसका मतलब पता कर लो। तो प्रथम मतलब क्या होता है? फर्स्ट इंग्लिश में, और अर्धांश मतलब क्या होता है? हाफ, यानी कि फर्स्ट हाफ। अब प्रथम मतलब पहला, अर्धांश मतलब आधा हिस्सा। तो आप क्या समझे कि ए से लेकर जेड तक 26 अल्फाबेट होते हैं, उसमें आधा आधा करना है तो कैसे करोगे? 13 इधर 13 इधर, 26 हो गए। तो शुरू के जो 13 अल्फाबेट होते हैं ए से लेके एम तक, उसे बोला जाता है प्रथम अर्धांश। सेम चीज हो जाएगी द्वितीय अर्धांश। द्वितीय अर्धांश क्या हो जाएगा? मतलब दूसरा आधा हिस्सा। दूसरा कहां से? बोले ए से लेके एम तक पहला, तो एन से लेके जेड तक दूसरा। तो ए से लेके एम तक को कहते हैं प्रथम अर्धांश, और एन से लेके जेड तक को कहते हैं द्वितीय अर्धांश, यानी कि सेकंड हाफ। ये आप समझ गए होंगे। वो देगा कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश को विपरीत क्रम में लिखा जाए, मतलब ए से एम को पलट दिया तो कैसे कर दिया? एम से ए। और बेटा दूसरे वाले में कोई बदलाव नहीं, वो सेम टू सेम रहेगा, बस पहला पलटा। अगली कंडीशन वो आपको देगा कि पहला वाला तो सेम रहने दिया, दूसरा वाला पलट दिया कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला के द्वितीय अर्धांश को पलट जाए तो पहला सेम रहा, दूसरे वाले को पलट दिया। और पांचवी देगा कि जब दोनों अर्धांशों को पलट दिया जाए, मतलब पहला वाला भी पलट दिया और दूसरा वाला भी पलट दिया। तो टोटल ये पांच तरीके के पैटर्न हैं, पांच तरीके की सीरीज है जो हमें पढ़नी है। क्लियर? तो अब शुरुआत करेंगे क्वेश्चन की। चैप्टर तो मैं कराऊंगा आपको, प्रैक्टिस शीट क्या कहते हैं, जो क्वेश्चंस हैं वो आपको मैं आपके बुक में से कराऊंगा, जो जो बुक में दे रहे हुए हैं। लेकिन उससे पहले मैं कुछ समझाना चाहता था, मैंने आपको समझा दिया। अब शुरुआत करेंगे क्वेश्चन से, पहली सीरीज से। पहली सीरीज कराने से पहले कुछ चीजें, क्वेश्चन कराने से पहले कुछ चीजें क्लियर कर देता हूं कि जो मैंने सीरीज लिखवाई है ए से जेड। अब सपोज करिए यहां मैंने कोई बंदा खड़ा किया, स्माइल बना देते हैं, ये उसके हाथ, ये उसके पैर। अब ड्राइंग तो मेरी अच्छी है ना <laughs> तो ठीक है, ये मैंने बना दिया। अब इसमें आपको राइट लेफ्ट चेक करना है बेटा। तो राइट लेफ्ट चेक करने का सिंपल सा तरीका कई बार बता चुका हूं मैं आपको कि आप तारीफ करो, और तारीफ जैसे मैंने इस हाथ से करी तो मैं इस हाथ से अगर तारीफ करूंगा, ऐसे तारीफ करते हैं ना बिना बोले करनी हो तो सर क्या ड्राइंग बनाई है सर आपने, अरे सर मजा आ गया। तो अगर तारीफ करनी है बिना बोले तो ऐसे इशारा करके करोगे। तो देखो इस हाथ से अगर मैं इशारा करूंगा तो ये ये फिगर बन रही है, यानी कि इसे अगर मैं बना दूं तो ये बनी, देखो बनी है फिगर। सेम चीज अगर इस हाथ से बनाऊंगा तो ये बनेगी, बनेगी। तो बेटा बी, ये है स्मॉल बी जिसे हम बोलते हैं बी से बायां, इंग्लिश वाले बोलेंगे बेटा लेफ्ट। ये है डी, तो डी से हो जाएगा दायां, जिसे इंग्लिश में बोलेंगे राइट। डन हो गई बात। अब समझना क्या है कि अगर ये बंदा खड़ा है और आप एबीसीडी लिख रहे हो तो आप एबीसीडी इधर से लिखते हो तो ये क्या है आपका बायां। तो जब भी आपसे कोई क्वेश्चन में बोलेगा बाएं से गिनो, कहां से? बाएं से, तो आप ए से गिनना स्टार्ट करोगे। कोई आपसे बोलेगा दाएं से गिनो बेटा, तो दाएं से जब भी बोलेगा तो हम जेड से गिनना स्टार्ट करेंगे। बाएं से मतलब ए से, दाएं से मतलब जेड से। अपना हाथ देख लो, कहते हैं ना जिससे खाते हैं वो दायां और जिससे समझदार हो तुम लोग तो, है ना। बायां दायां ऐसे याद रख लो, या जिससे खाते हैं वो दायां, बाकी तुम समझदार हो तो मुझे बोलने की जरूरत है नहीं। तो बाएं से दाएं से समझ गए होगे। लेकिन बेटा एक चीज ध्यान रखनी है कि बाय चांस अगर आप किसी ALPHABET के बाएं या दाएं जा रहे हो, फॉर एग्जाम्पल मैंने एम लिखा, आपको बोले एम के बाएं जाओ, तो बेटा एम का बायां किधर होगा? बोले एम का बायां इधर होगा। मैं बोलूं एम का दायां किधर होगा, तो एम का दायां इधर होगा। मतलब अगर बाएं से गिनने को बोलेगा तो, तो हम इधर से इधर जाएंगे, दाएं से गिनने को बोलेगा तो मैं इधर से इधर जाऊंगा। लेकिन किसी ALPHABET का बायां बोले तो बायां इधर ही होगा और दायां इधर ही होगा। तो बाएं दाएं का कंफ्यूजन मत रखना, इसकी वजह से ये आंसर गलत होता है। क्लियर? ये चीज आपकी समझ में आ गई होगी। अब एक चीज और समझा देता हूं ताकि आपको कोई डाउट रहे ही ना। कोई भी क्वेश्चन में आपसे बोले कि एक व्यक्ति बाएं से गया भाई, है ना, यहां से गया बाएं से और बाएं से पांचवें पहुंचा, for example A B C D E, मैंने बोला बाएं से पांचवें के दाएं जाओ तीन, बाएं से पांचवें के दाएं तीसरा अक्षर क्या होगा? तो भाई बाएं से पांचवें पे गए, ए बी सी डी पांचवा हो गया। अब इसके दाएं जाना है तो बेटा इसका दायां इधर होगा या इधर होगा? तो आप देखो ई है तो बोले दायां होगा सर इधर, और अगर इधर दायां होगा तो तीन अक्षर चले जाओ, बोले एफ जी एच, तो आंसर क्या हो गया? एच। तो आपने क्या देखा, जब आप लेफ्ट से राइट में जा रहे हो तो आगे बढ़ रहे हो, आगे बढ़ रहे हो, इसलिए मैंने क्या किया, जोड़ दिया, है ना। तो आप डायरेक्टली कैसे कर सकते हो कि आप पांच और तीन को जोड़ दो, पांच और तीन कितना होता है आठ, और आठ पर क्या होता है एच, आ गया सेम आंसर। अगर इसको उल्टा बोल दूं, मैंने बोला बाएं से आठवें पे जाओ, तो A B C D E F G H, अब बाएं से आठवें पहुंचे, बाएं से आठवें पहुंचा, मैं बोल दूं बाएं से तीन जाओ, इसके बाएं और तीन जाओ, देखो यहां पहुंच गए आठवें पर। अब बाएं जाना तो वापस जाओगे, तो एक दो तीन, अब ई पे पहुंच गए, आंसर क्या हो गया, ई हो गया। तो जब आप सेम जा रहे हो, पहले बायां बोला फिर बाईं ओर चले गए, तो आपने सेम बोला दोनों बार बायां, तो जब भी दोनों बार सेम होता है तो आप माइनस कर देते हो, तो आठ में से तीन गया पांच, पांच पर क्या होता है ई, मेरा आंसर क्या हो गया ई, आ गया सेम। तो अब याद क्या रखना है आपको, सिंपल से याद रखना है कि जब कभी भी एक बार बायां एक बार दायां होगा तो आप नंबर्स को आपस में जोड़ोगे, या राइट लेफ्ट होगा, लेफ्ट राइट या राइट लेफ्ट होगा, यानी कि आप कह सकते हो डिफरेंट होगा, तो आप नंबर्स को आपस में जोड़ोगे। और जब कोई भी दोनों बार बायां या दोनों बार दायां होगा, यानी कि सेम होगा, तो आप नंबर्स को आपस में माइनस करोगे। ये आपको याद रखना है। क्या, अगर डिफरेंट होते हैं लेफ्ट राइट राइट लेफ्ट तो आप नंबर्स को जोड़ते हो, और सेम होते हैं डबल लेफ्ट या डबल राइट तो आप नंबर्स को आपस में माइनस करते हो। I think अब इतना समझ में आ चुका है। तो क्वेश्चन अपने स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा समझा देता हूं आज, बाकी क्वेश्चन जो मैं कराऊंगा आपको वो बेटा कराऊंगा अगली वीडियो में, जिसमें मैं आपको किताब से कराऊंगा। मतलब ये तो मैं थोड़ा बहुत समझा रहा हूं आपको कैसे कैसे क्वेश्चन करते हैं, है ना, थोड़ा बहुत समझा दूंगा, फिर हम अपना कॉन्सेप्ट शुरू करेंगे। और कोशिश करता हूं मैं कि इस वीडियो में पांचों सीरीज समझा देता हूं, फिर जो मैं सीरीज समझाने के बाद क्वेश्चन ले लूंगा किताब के और एक एक क्वेश्चन किताब का कराना शुरू कर दूंगा। आज सिर्फ समझा रहा हूं, ठीक है। तो करते हैं क्वेश्चन, थोड़ी फिर जगह कर लेते हैं, फिर क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं बेटा।
बोर्ड कैसा लग रहा है कमेंट कर दो भाई। <laughs> ठीक लग रहा है नहीं लग रहा है, लाइटिंग ठीक है या नहीं है, कोई कमी तो नहीं है, कोई कमी है तो क्या कमी है, थोड़ा सा हिंट देते रहो मुझे, और जिससे मैं थोड़ा सा अपने में अगर कोई कमी लगे तो मैं उसमें सुधार करूं, बताते रहो मुझे साथ साथ, ठीक है। अगर कोई कमी लगे तो मुझे बताते रहो क्या कमी है, जिससे मैं उस कमी को दूर कर दूं, ठीक है बेटा। आते हैं क्वेश्चन पे, क्या है क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन सपोज करिए मैंने आपसे बोला, क्या बोला मैंने आपसे, क्वेश्चन लिख देता हूं यहां पे ताकि आपको क्वेश्चन दिखता रहे। पहला क्वेश्चन सपोज करिए मैंने बोला अंग्रेजी वर्णमाला में, क्वेश्चन कैसे मिलेगा पेपर में, बिल्कुल जैसे मिलेगा वैसे लिख रहा हूं। अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से पांचवें अक्षर के दाएं, बाएं से पांचवें अक्षर के दाएं सातवां अक्षर क्या होगा। सपोज करिए ये क्वेश्चन मैंने आपसे बोला, अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से पांचवें अक्षर के दाएं सातवां अक्षर क्या होगा। तो बेटा मैंने अभी आपको बताया था, क्या बताया था मैंने, आंसर की हम बात कर लेते हैं। मैंने आपको बताया था, आपसे बोला बाएं से पांचवें अक्षर के दाएं, कौन सा अक्षर बोला, सात। तो मैंने आपको बताया था जब एक बायां एक दायां होता है, डिफरेंट होते हैं, हम नंबर्स को आपस में जोड़ देते हैं। तो आप जोड़ दो, पांच और सात कितना होता है बेटा, बारह। तो बारह पर क्या होता है, एल। मेरा आंसर क्या हो गया, एल। क्योंकि पहला क्वेश्चन है तो मैं आपको ये करके दिखा देता हूं कैसे। आपसे बोला अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से पांचवा, तो A B C D E पांचवा हो गया। इसके दाएं जाना है सातवां, तो सात जाओ, बोले F G H I J K L, क्या आ गया, एल, आंसर हो गया। बाएं से पांचवा क्या था, ई, पहुंच गए। इसके दाएं जाना था सात, तो एक दो तीन चार पांच छह सात, क्या आ गया, एल, आंसर क्या हो गया, एल। तो ये करने में टाइम लग रहा है, तो हम क्या करेंगे डायरेक्टली पांच सात बारह, बारह पर एल आंसर हो गया। इसलिए तो एबीसीडी याद कराइए। तो एबीसीडी याद अगर आपको है तो आपके लिए चुटकियों का काम है। जैसे थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, सपोज करो क्वेश्चन में बोल देता बाएं से पंद्रहवें अक्षर के दाएं, बाएं से पंद्रहवें अक्षर के दाएं सातवां अक्षर क्या होगा, ये बोल देता। सेम क्वेश्चन बोले सर बाएं से पंद्रह के दाएं सातवां, तो कुछ नहीं करेंगे, पंद्रह और सात बाईस, और बाईस पर क्या होता है, वी, आपका आंसर हो गया। डन हो गई बात। तो आप क्या समझे, जब भी एक बायां एक दायां होगा तो हम दोनों को जोड़ देते हैं। लेकिन अब भी एक चीज है इसमें आप कंफ्यूज हो जाओगे, वो क्लियर कर देता हूं कि आपसे बोला अंग्रेजी वाला में बाएं से पंद्रहवें अक्षर के दाएं, अब सपोज करो सत्रहवां बोल दिया, क्या बोल दिया, सत्रहवां। अब कैसे करोगे बेटा, अब फंस जाओगे। कैसे फंस जाओगे और कैसे नहीं फंसना है। उसने बोला बाएं से पंद्रह के दाएं सत्रहवां, तो क्या करेंगे, पंद्रह पंद्रह तीस और दो बत्तीस हो गया बेटा।
अब आप कहोगे सर ए बी सी डी में अल्फाबेट तो 26 ही होते हैं, 32 कैसे आ गया? तो बेटा समझो कि ए से लेके जेड तक 26 अल्फाबेट होते हैं, इसमें मुझे कोई डाउट नहीं है। लेकिन इसके बाद दोबारा से A B C D start हो जाती है, तो 27 पर फिर से ए हो जाएगा, 28 पर बी हो जाएगा, 29 पर सी, 30 पर डी, 31 पर ई और 32 पर एफ। आपका आंसर कितना आ गया? एफ। लेकिन ऐसे करने का टाइम तो होगा नहीं, तो दिमाग में बसा लेना कि ए से लेकर जेड तक कितने अल्फाबेट होते हैं, 26। तो जो बोल रहा हूं उसको बड़े ध्यान से सुनना। तो जब कभी भी आपका नंबर 26 से बड़ा आएगा, जब कभी भी आपका नंबर 26 से बड़ा आएगा तो जो भी आएगा उसमें से 26 घटा देंगे। तो 32 में से 26 घटा दिया, 26 4 30 और 2 32, कितना आ गया? 6। और 6 पर क्या होता है? एफ। मेरा आंसर क्या हो गया? एफ। ऐसे करने की जरूरत नहीं है। तो क्या समझे कि जब भी नंबर 26 से बड़ा आएगा मैं क्या करूंगा, मैं उसमें से 26 घटा दूंगा जो भी नंबर आएगा। तो 32 में 26 घटा दिया 6, 6 पर क्या होता है? एफ। मेरा आंसर क्या हो गया? एफ। ये चीज आपकी समझ में आ गई होगी। अब क्वेश्चन में थोड़ा सा बदलाव करते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं कि अगला क्वेश्चन आपका क्या है। ठीक है, ये रफ कर देता हूं मैं। अगला क्वेश्चन क्या है, तो क्वेश्चन सेम रहेगा, थोड़ा सा बदलाव मैं करता चलूंगा। क्वेश्चन सपोज करिए क्या है, ये चैप्टर बेटा मैं करा चुका हूं, तो एक बार आप पुरानी वीडियो पड़ी है उसे देख लेना। आज सिर्फ मैं क्या कर रहा हूं, मैं चैप्टर कराने वाला हूं क्योंकि पूरा आर के झा बुक का करा रहा हूं, इसलिए थोड़ा बहुत समझा रहा हूं, बाकी इसकी जरूरत आपको है नहीं। अब सपोज करिए क्वेश्चन मैंने ये करा कि बाएं से 15वें अक्षर के बाएं, अब दोनों बार बायां बोल दिया, बाएं से 15वें अक्षर के बाएं सातवां अक्षर क्या होगा। अब आते हैं आंसर पे भाई, क्वेश्चन इंटरेस्टिंग हो गया। तो आप क्या करेंगे, बोले सर बाएं से 15वें अक्षर के बाएं सातवां बोला है, तो मैंने आपको बताया था, क्या बताया था कि जब दोनों बार बायां होता है, यानी कि जब दोनों बार सेम होता है, हम नंबर्स को आपस में माइनस कर देते हैं बेटा। तो 15 में से 7 माइनस कर दो, कितना आ गया? 8। 8 पर क्या होता है? एच। मेरा आंसर क्या हो गया? एच। खत्म हो गई बात। देखो प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूं। A B C D E F G H I J K L M N O, बाएं से 15वां क्या होता है? ओ। पहुंच गए। अब ओ के बाएं जाना है, ओ का बायां इधर होगा या इधर होगा? बोले सर बायां ये होता है, इधर होगा। कितने अक्षर जाना है? 7 अक्षर। देखो गिनो, 1 2 3 4 5 6 7, क्या आया? एच। तो मेरा आंसर क्या हो गया? एच। समझ गया मेरी बात? तो डायरेक्टली करेंगे, ऐसे करने का टाइम हमारे पास नहीं होगा। क्लियर हो गई बात? थोड़ा सा इसको और बढ़ा देता हूं। एक क्वेश्चन मैंने बता दिया, एक आप ट्राई करो कि सपोज करो बोला होता अगर अंग्रेजी वाला में बाएं से 25वें अक्षर के बाएं नवा अक्षर क्या होगा, ये पूछ सकता था ना। क्या बोला क्वेश्चन में? बाएं से 25 के बाएं नवा। तो बेटा कमेंट करके बताओ जल्दी से आंसर क्या होगा, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ क्या होगा।
तो कैसे करेंगे? बोले बाएं से 25 के बाएं नवा, तो बेटा दोनों बार बायां है माइनस कर देंगे। 25 में से 9 माइनस करोगे 16, और 16 पर क्या होता है बेटा P, मेरा आंसर क्या हो जाएगा P। क्लियर हो गई बात? तो बेटा ये हो गया एक क्वेश्चन। अब आते हैं थोड़े डिफिकल्ट पे, जैसे उसमें पार चले गए थे इसमें भी पार चले जाते हैं। उसके बाद ये सीरीज आपकी कंप्लीट हो जाएगी और इस सीरीज में सिर्फ इतने ही क्वेश्चन होते हैं, बाकी कुछ नहीं होता। आते हैं क्वेश्चन पे बेटा कि अगली सीरीज क्या है और हमें कैसे समझनी है। तो बेटा क्वेश्चन सेम ही रहेगा, क्वेश्चन में कोई बदलाव नहीं है, बस अब दिक्कत क्या होगी देखो मैं बताता हूं। क्वेश्चन में बाएं से पांचवा रहने दो इसे और ये नवा रहने दो। अब क्वेश्चन बोला अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से पांचवें अक्षर के बाएं नवा अक्षर क्या होगा। समझते हैं बेटा, बाएं से पांचवा, ठीक, बाएं से पांचवा अक्षर क्या होता है, ई होता है, ठीक है। मैं पहले प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं ये question, A B C D E. इसका आंसर बेटा मैं आपको बता दूं आपका आ रहा होगा डब्ल्यू, कुछ बच्चों का डब्ल्यू आ रहा होगा, ठीक है। मैं समझाता हूं क्या हुआ। बाएं से पांचवें पहुंच गए, ई हो गया। अब इसके बाएं जाना है, वापस जाएंगे, कितने अक्षर, नौ अक्षर, तो एक दो तीन चार, चार चले गए। पांचवें पर जेड, छठे पर वाई, सातवें पर एक्स, आठवें पर डब्ल्यू, नौवें पे क्या आया आंसर, क्या हो गया वी। लेकिन आपका आंसर आता है डब्ल्यू। तो ये जो गलती है हमें ये समझनी है। हम लोग क्या करते हैं, बोले सर पांच में से पांच चले गए, चार बचा जेड वाई डब्ल्यू एक्स। बेटा पांच नहीं गए, चार गया, ई को नहीं गिनते हैं। समझ में आ रही है बात? तो ये गलती हमसे हो जाती है, ये गलती ना हो इसके लिए क्या करना है, जो तरीका सिखाया, बाएं से पांच के बाएं नवा, दोनों बार बायां है माइनस करेंगे, पांच में से नौ गया माइनस चार आ गया बेटा, आ गया माइनस चार। आप सिंपल सा याद रखो, दिमाग में बसा लो, लिख लो कि जब कभी भी आपकी संख्या माइनस में आएगी तो आप अपने आंसर को 26 में से माइनस करेंगे। जेड से गिनते हैं तो 27 में से करते हैं, लेकिन अगर संख्या माइनस में आ रही है तो हम किसमें से माइनस करेंगे, 26 में से। देखो तो 26 में से बेटा 4 माइनस कर दो, कितना आ गया 22, और 22 पर क्या होता है वी, आ गया सेम आंसर। तो क्या करना है, दिमाग में बसा लेना, लिख लेना, कॉपी में नोट्स बना लेना कि जब भी संख्या माइनस में आएगी तो हम अपने आंसर को जो भी आएगा, जैसे माइनस का 4 आया तो उसे किसमें से माइनस कर देंगे, 26 में से। 26 में से 4 गया 22, मेरा आंसर क्या हो गया बी। क्लियर हो गई बेटा? तो पहली सीरीज में इतने ही टाइप के क्वेश्चन होते हैं, मैंने आपको सारे क्वेश्चन करा दिए। अब कुछ सीरीज मैंने आपको और लिखवाई है, तो उनके लिए छोटा सा कॉन्सेप्ट है, माइनस प्लस सेम रहेगा, कोई कॉन्सेप्ट में चेंज नहीं होगा, है ना, लेकिन क्वेश्चन भी सेम रहेगा, बस सीरीज बदलती रहेगी। तो सपोज करो क्वेश्चन अगर बदलता रहेगा तो कैसे कुछ तो बदलेगा, तो बदलेगा भी, बिल्कुल बदलेगा। तो वो ना बदले या वो कुछ बदले तो कैसे बदले, तो वो थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। अब सपोज करो क्वेश्चन तो सेम है, सीरीज बदल दी। अब सीरीज उन्होंने जो कर दी वो कर दी जेड से ए, मतलब उसने बोल दिया अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए और क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए। सपोज करो क्वेश्चन ये पूछ लिया कि बाएं से पांचवें अक्षर के दाएं, नवा अक्षर क्या होगा? तो बेटा फिर वही वाली बात, एक लेफ्ट एक राइट, बाएं से पांच के दाएं नवा, बायां दायां है जोड़ देंगे, नौ और पांच कितना हो जाएगा चौदह। लेकिन बाएं से बताना है चौदह, बाएं से मतलब जेड से, और मैंने आपको बता रखा है जेड से जब भी गिनते हैं तो क्या करते हैं, जेड से जब भी गिनते हैं तो अपने आंसर का अपोजिट कर देते हैं। तो चौदह पर क्या होता है एन, और एन का अपोजिट क्या होता है बेटा एम, तो मेरा आंसर क्या हो गया एम। अब अगर आपको अपोजिट याद नहीं है तो और तरीका क्या बताया था, सत्ताईस में से माइनस कर दो, तो पांच और नौ चौदह, चौदह पर होता है एन, हम चौदह को किसमें से माइनस कर देंगे सत्ताईस में से, सत्ताईस में तो चौदह गया तेरह, तेरह पर क्या आ गया एम, आंसर हो गया। तो दो तरीके हैं बेटा। तो जब कभी भी आप जेड से गिनोगे, चाहे जेड बाईं ओर हो चाहे जेड दाईं ओर हो, तो आप क्या करोगे, आप उसको सत्ताईस में से माइनस कर दोगे, जो भी आंसर आएगा। तो पांच और नौ चौदह, किसमें से माइनस कर दिया सत्ताईस में, सत्ताईस में चौदह गया तेरह, तेरह पर क्या हो गया एम। क्लियर हो गई बात। जैसे इसी में अगर वो कुछ और बोल देता, मैं डायरेक्टली क्वेश्चन उसको छोड़ दो, क्वेश्चन को डायरेक्टली लिख रहा हूं। सपोज करो क्वेश्चन में बोल देता बाएं से पंद्रहवें अक्षर के बाएं पांचवा अक्षर क्या होगा, तो दोनों बार बायां है और दोनों बार बायां है तो आपको पता है क्या करेंगे, माइनस पंद्रह में से पांच गया दस आ गया। कहां से, बाएं से, बाएं से मतलब जेड से, और जेड से जब भी गिनते हैं क्या करते हैं सत्ताईस में से माइनस करते हैं, सत्ताईस में से दस गया सत्रह, सत्रह पर क्या होता है क्यू, या फिर दस पर क्या होता है जे, और जे का अपोजिट क्यू जैकलीन। तो या तो डायरेक्टली अपोजिट कर दो या सत्ताईस में से माइनस कर दो, जो आपके मन करे। जब भी जेड से गिनेंगे ये करेंगे। अगर इसी सीरीज में दाएं से गिनना होता कैसे, अगर इस सीरीज में वो आपसे बोल देता दाएं से आठ के बाएं सातवां अक्षर क्या होगा, तो बेटा एक दायां एक बायां क्या करते हैं जोड़ते हैं, आठ और सात पंद्रह, लेकिन पंद्रह कहां से, दाएं से, दाएं से मतलब ए से, आपका दायां ये है, ए से गिनेंगे, और ए से पंद्रह पर क्या होता है, बोले ओ होता है, ए बी सी डी आपको याद कराई है, आंसर क्या हो गया ओ हो गया। तो हमें ये चीज समझनी पड़ेगी सीरीज कौन सी दी है और उसके अकॉर्डिंग हम अपना आंसर करेंगे। तो ये सारी सीरीज मैंने आपको करा रखी है, क्लियर। बाकी जैसे जैसे क्वेश्चन आएंगे उस क्वेश्चन के साथ समझाऊंगा। आज जितने क्वेश्चन मुझे कराने थे मैंने करा दिए। बाकी क्योंकि चैप्टर मैं आर के झा बुक लेके चल रहा हूँ, इस समय चैप्टर नहीं समझा रहा हूँ, चैप्टर में ऑलरेडी ये चैप्टर करा चुका हूँ, यूट्यूब पे वीडियो अवेलेबल है, आप चैप्टर चेक कर सकते हो। बाकी अभी जो मैं कराऊंगा वो आर के झा बुक में अंग्रेजी वर्णमाला परीक्षण है, उसमें जो जिस टाइप का क्वेश्चन होगा एक से शुरू करूंगा, जितने क्वेश्चन होंगे सारे कराऊंगा एग्जाम्पल सहित, तो वो सारे क्वेश्चन कराऊंगा। उसमें डेफिनेटली हर टाइप के क्वेश्चन आएंगे, और जब हर टाइप के क्वेश्चन आएंगे तो हर टाइप आपका आपकी कॉपी में नोट हो जाएगा। कॉपी बना के चलिएगा, और कॉपी अगर बना के चलेंगे तो आपके नोट्स बहुत अच्छे बन जाएंगे बेटा, हमेशा काम आएंगे, लाइफ में काम आएंगे, सबके काम आएंगे। क्लियर? तो आज के लिए इतने रखते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। क्वालिटी कैसी है, मैं कैसा दिख रहा हूँ, वीडियो कैसी दिख रही है, ब्लर तो नहीं चमक रहा, क्वालिटी सही है, जो दिक्कत हो आप मुझे कमेंट करिएगा, मैं उसमें सुधार करूंगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, और अगर अच्छी लगी है तो शेयर जरूर कर देना। लाइक कमेंट तो चलो अच्छी लगेगी खुद कर दोगे, मुझे कहने की जरूरत नहीं है, लेकिन शेयर नहीं करते हो तो शेयर कर देना। कुछ बच्चे करने लगे, मैं देखता हूँ, बहुत अच्छा लगता है मुझे, क्योंकि शेयर करोगे ना तो और बच्चे जो नहीं जानते हैं, जो कोचिंग में नहीं पढ़ रहे हैं, वो भी जुड़ेंगे, और जब वो जुड़ेंगे तो अभी आप लोग तो पढ़ ही रहे हो, आप तो जानते ही हो, है ना, तो आपकी तो जॉब लगेगी, लेकिन कोशिश क्या है कि जब सभी लोग पढ़ेंगे ना तो आपसे इंटरेक्शन होगा उन लोगों का, फिर आपका कंपटीशन बढ़ेगा। तो जब आप आपस में पूछोगे तो आपको एक दूसरे की नॉलेज भी पता चलेगी, है ना, तो आपको एक दूसरे की कमियां, बुराइयां सब सब कुछ पता चलेगा। तो आप लोग जरूर करिएगा। आप कोशिश भर, क्योंकि पहले मैं ज़्यादा इसलिए नहीं कहता था क्योंकि मुझे भी लगता था कि यार डिजिटल बोर्ड लोगों के पास इतना सब कुछ है तो क्यों मेरी वीडियो कोई देखेगा, है ना। लेकिन अब कोशिश भर मेरे पास इतना है अब कि इतनी क्वालिटी आपकी समझ में आएगी कि आपको चमकेगा सब साफ, आपको रोशनी बढ़िया कर दी, आपको बोर्ड बड़ा हो गया, आपको दिख भी साफ रहा है, कोई ब्लर नहीं है, कोई कुछ नहीं है, आवाज़ भी बिल्कुल क्लियर आ रही है। तो अब बेटा डिजिटल बोर्ड मायने नहीं रखता, क्योंकि डिजिटल बोर्ड अभी आना शुरू हुआ है एक दो साल से, उससे पहले से बोर्ड पे ही पढ़ते थे, अच्छा पढ़ते थे और बोर्ड पे ज़्यादा समझ में आता है। क्यों? जब आप कहते हो ना किताब से पढ़ते हो तो आपके दिमाग में घुसता था। पहले लोगों का मानसिक बुद्धि कितनी तेज होती थी बुजुर्ग लोगों की, क्यों? क्योंकि किताब से पढ़ के सीखे थे। अब जितनी जल्दी आप सीखते हो डिजिटल बोर्ड से उतनी जल्दी भूल भी जाते हो। जितना आप कॉन्सेंट्रेट करके समझोगे उतना ज़्यादा देर तक, जितना टाइम समझने में लगेगा उतना ही भूलने में लगेगा। जब समझ जल्दी जाते हो तो भूल भी जल्दी जाते हो। तो इसलिए ये बोर्ड इनफ है, बस आप जुड़े रहो और मैं इसी को डिजिटल बोर्ड बना दूंगा जब मुझे जरूरत पड़ेगी। जब मुझे फिगर वाले चैप्टर कराने होंगे इसी में क्वेश्चन दिखेगा साइड में और मैं यहाँ सॉल्व कराऊंगा, तो उसकी भी टेंशन आप मत लो। बस आप जुड़े रहो और लगातार देखते रहो। रोज आठ बजे लाइव वीडियो चलती है, रोज रात, रात आठ बजे आप मिलेंगे, तो आप प्लीज़ कंटिन्यू रखिएगा और रोज रात में आठ बजे मिलिएगा। मैं लाइव तो यहाँ वीडियो में नहीं, मुझे कमेंट नहीं दिखते हैं तो मैं नहीं बोल पाऊंगा, लेकिन चैटिंग में आपको रिप्लाई करता रहूंगा, जो क्वेश्चन नहीं आएगा वो बताता रहूंगा। दूसरी चीज बेटा, होमवर्क जो मैंने दिया है आपके जाने से पहले एक चीज बता देता हूँ। ये मेरा नंबर है nine five five seven six four six one eight seven. जो बच्चे होमवर्क करेंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा किया या नहीं किया? वो बच्चे इस नंबर पे अपना नाम लिख के कि आपका क्या नाम है और आप कोचिंग में पढ़ रहे हो तो किस क्लास में पढ़ रहे हो, कोचिंग के अलग से हो तो आप कैसे मुझे जानते हो, वो लिख के मुझे इस पे व्हाट्सअप करोगे कि सर ये मैंने कॉपी बनाई है और ये मैंने आपका जो होमवर्क दिया था पांच बार लिखने को वो मैंने कर लिया है। क्लियर? जो बच्चे व्हाट्सअप नहीं करना चाहते, व्हाट्सअप यूज नहीं करते या नंबर शेयर नहीं करना चाहते, नो प्रॉब्लम, आप मेरा नाम लिख लिए, आपको मेरा नाम पता होगा, आप चैनल पे हैं तो मेरा नाम है himanshu shrotriya. आप इसे जहां मन करे वहां सर्च करिए। आप ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक, स्नैपचैट जो आप चलाते हो आप वहां मेरा नाम डालना, आपको मैं शो हो जाऊंगा, आप मुझे वहां शेयर कर देना, ठीक है। ज़रूरी नहीं है व्हाट्सअप ही करना है। जो बच्चे व्हाट्सअप यूज़ करते हैं वो व्हाट्सअप पे कर दो, जो बच्चे व्हाट्सअप यूज़ नहीं करते या करते हैं लेकिन नंबर आ, क्योंकि कुछ लोगों के प्राइवेट नंबर होते हैं वो नहीं, अगर आप फैमिली मेम्बर है, कोई इशू है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे कहीं भी शेयर कर सकते हो, नो प्रॉब्लम, ठीक है। बट आप प्लीज़ शेयर करना ताकि मुझे पता चले कौन कौन बच्चा वीडियो देख रहा है, कौन कौन बच्चा कहना मान रहा है, कौन कौन बच्चा होमवर्क नोट कर रहा है। क्लियर? तो आज के लिए इतने रखेंगे। I hope आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो तो आप मुझे बताओ। डेफिनेटली मैं हमेशा बोलता हूँ कि आपसे मुझे सीखने में कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप मुझे कोई अच्छे सजेशन दोगे मैं उसको डेफिनेटली उसको सीखूंगा, उस उस कमी को दूर करूंगा ताकि आपको बेस्ट प्रोवाइड कराऊं। तो कि मैं चाहता हूँ ना जॉब लगे, कैसे भी लगे। अब उसके लिए मुझे जो करना पड़े, जितनी मेहनत करनी पड़ेगी, मैं पूरा तैयार हूँ। आप बस लगे रहो मेरे साथ और मेहनत करते रहो, भगवान ने चाहा जल्दी जॉब लगेगी। मिलेंगे कल नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। शुभ रात्रि, ध्यान रखिएगा अपना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।